याद रखिए, सुप्रीम कोर्ट का हर एक फैसला अपने आप में क्या होता है? कानून। इसलिए सुप्रीम कोर्ट कभी कभी बहुत भयानक फैसला सुना देती है, जबकि आपको लगता है कि इतना खतरनाक क्यों सुना दी, लेकिन उसको पता है कि अगर हम नहीं सुनाएंगे तो ये आगे जाके क्या बन जाएगा, कानून बन जाएगा। जबकि आपको लगता है कि इतना खतरनाक क्यों सुना दी, लेकिन उसको पता है कि अगर हम नहीं सुनाएंगे तो ये आगे जाके क्या बन जाएगा, कानून बन जाएगा। कानून है। जैसे दिल्ली में एक मैटर हुआ था, एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है चालीस तल्ले की, दो बिल्डिंग, चालीस तल्ले की कितनी बिल्डिंग है? दो बिल्डिंग। एक्चुअली में यहाँ पर दिल्ली सर, यहाँ पे ना जो एमसीडी है, दिल्ली नगर निगम, वो यहाँ पार्क बनवाई थी। इसने ठेकेदार ने कुछ पैसा खिला के पार्क हटवा के जमीन लिखवा लिया और इस पे चालीस तल्ले की बिल्डिंग बना दिया। चले गए सब जो पार्क, जो वहां के मोहल्ले वाले थे लोग सुप्रीम कोर्ट में कि ई पार्क में ही कैसे बना दिया। सुप्रीम कोर्ट ने तीन साल मुकदमा सुना, कहा कि चालीस तल्ले की बिल्डिंग बिल्डर से कहिए गिरा दे और गिराने में जो पैसा आएगा वही दे, पूरा साफ सफाई करा के। आप कहेंगे कि एक पार्क के चक्कर में ऐसा किया। जज की भी मजबूरी समझिए। अगर वो कह देता कि तुम ऐसा ही पार्क, इससे सौ गुना ज्यादा बड़ा पार्क बनाओ, तो अगले दिन दिल्ली के बिल्डर हर एक पार्क को कब्जाना चालू करते सब, कुछ पैसा देते सब, बिल्डिंग बनाया, हो गया, पचास तले की बिल्डिंग खड़ा कर दी। जब तक वो तीन साल तक मुकदमा चलेगा, इधर बिल्डिंग बन रही है, बन के तैयार। उसका वकील क्या कहेगा, बिल्डर का वकील, मिलॉर्ड हमारे बिल्डर से गलती हो गई, करोड़ों रुपए लगा के साठ तल्ले की बिल्डिंग खड़ा कर दिया। दो हज़ार बीस का मैटर याद कीजिए, ऐसा ही एक मुकदमा आया था और आपने कहा था कि पार्क की जगह बना दिए, चलो तुम्हारा पैसा लॉस हुआ, एक काम करो तुम इससे सौ गुना बड़ा पार्क बनाओ। तो महाराज आप ही का न्यायालय अभिलेख होता है, वो एक रिकॉर्ड की तरह यूज होता है। हमारे भी बिल्डर के साथ ना इंसाफी क्यों, अगर उसके साथ ऐसा तो मेरे साथ ऐसा, दिल्ली का सारा पार्क खत्म कर देगा। इसलिए एकदम हार्ड डिसीजन लेता है, एकदम हार्ड डिसीजन। और क्या करेगा, हिया बना के कोनो गांव में बगीचा बना देगा, गांव में पार्क माने कौन चीज, बगीचा। तो बताइए सुप्रीम कोर्ट को हार्ड डिसीजन लेना पड़ता है कि नहीं? क्यों? क्योंकि उसको पता है कि उसके कलम से चलने वाला फैसला आर्टिकल एक सौ उनतीस में रिकॉर्ड हो रहा है और इससे मिलते जुलते मुकदमे में हमको यही फैसला सुनाना पड़ेगा, इसी टाइप का, इससे हट के नहीं।